जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं। क्या आप जानते हैं लहसुन को रात में तकिए के नीचे रखने से क्या होता है? दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसी जानकारी लाए हैं जो हमें खाने पर तो फायदा पहुंचाते ही है, साथ में अगर इसको हम तकिए के नीचे रखा जाए तब भी इससे बहुत अधिक लाभ मिलता है। वो है लहसुन। वैसे तो लहसुन को खाने से हमारी सेहत को बहुत ही हैरान करने वाले फायदे होते हैं, क्योंकि लहसुन में इतने सारे गुण व फायदे छिपे हुए हैं कि आप सोच भी नहीं सकते और आप उनको सोचकर दंग रह जाएंगे। आप भी ये सोचकर काफी हैरान होंगे कि लहसुन को भला तकिए के नीचे रखने से क्या होता है। लहसुन हमें कई बीमारियों से बचाता है, जैसे गंजेपन को दूर करता है, लीवर की बीमारियों से बचाता है। लहसुन हमारी धमनियों व खून को साफ करता है। ये जुकाम व सर्दी लगने पर भी बहुत अधिक फायदा पहुंचाता है। लहसुन से हमें एलिसिन मिलता है जो लहसुन को एक शक्तिशाली यौगिक बनाता है। क्या आप जानते हैं अगर लहसुन को कच्चा ही मसल कर खाया जाए तो लहसुन की शक्ति और भी अधिक बढ़ जाती है, और यदि इसको खाली पेट खाया जाए तो ये सोने पर सुहागे का काम करता है। अगर हम इसके विपरीत इसको पकाकर खाते हैं तो इसके कुछ गुण नष्ट हो जाते हैं। इसी वजह से लहसुन को मसलकर थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ दें और फिर इसका सेवन करें और फिर इसके कमाल देखें। अगर आपको लहसुन को कच्चा खाने से इससे दुर्गंध आती है तो आप इसमें वनस्पति तेल व अजमोद भी मिला सकते हैं। क्या आप जानते हैं पुराने समय में इजिप्टवासी पिरामिड का निर्माण करते समय लहसुन के एंटीबायोटिक गुण के कारण ही उन रोगों से लड़ने की ताकत मिलती थी उनको, जिससे कि वह औषधीय गुणों की वजह से उन्हें काम करने की शक्ति मिलती थी। इसलिए वह पिरामिड के निर्माण में काम कर पाते थे, इसलिए इसे कच्चा ही खाते थे ताकि उन्हें इससे भरपूर शक्ति मिले। लहसुन में कई तरह के पोषक तत्वों से भरा खजाना है लहसुन। इसमें प्रोटीन, एंजाइम, विटामिन डी आदि पदार्थ पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें वसा, सल्फ्यूरिक एसिड, एंटीऑक्सीडेंट व एंटी फंगल व एंटीबैक्टीरियल गुण भी पाए जाते हैं। दोस्तों ये तो हो गए लहसुन के गुण। अब हम आपको बताते हैं कि लहसुन को रात में तकिए के नीचे रखने से क्या होता है, इससे आपको क्या-क्या फायदे होते हैं। लहसुन को तकिए के नीचे रखने से नींद अच्छी आती है और रात में सपने भी अच्छे आते हैं, और जब हम सुबह उठते हैं तो अपने आप को ऊर्जा से भरा हुआ महसूस करते हैं। लहसुन को अगर बच्चों के तकिए के नीचे रख दें तो इससे उनके पास बुरी शक्तियां नहीं आती और न ही नकारात्मक ऊर्जा भी उनके पास आती है।
कई लोग लहसुन को अपनी जेब में रखकर भी यही कहते हैं, जेब में रखकर भी सोते हैं, क्योंकि वे मानते हैं कि इससे उनके पास धन की कमी नहीं होती और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। रात को तकिए के नीचे लहसुन को रखने से घर में सौभाग्य व समृद्धि आती है और सभी प्रकार की बुरी शक्तियां घर में प्रवेश नहीं कर पाती, जिससे घर में धन धान्य व सुख समृद्धि बनी रहती है। कई लोग तो लहसुन से बर्तन भी मांजते हैं ताकि नकारात्मक ऊर्जा को खत्म कर सके और घर में कभी भी उनको कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। पुरानी संस्कृति ही नहीं, आधुनिक विज्ञान भी मानते हैं कि लहसुन में प्राकृतिक रूप से बैक्टीरिया, फंगल व वायरस से लड़ने की शक्ति पाई जाती है। दरअसल लहसुन में जिंक प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगर लहसुन को तकिए के नीचे रख दिया जाए तो ऐसे में लहसुन से आने वाली जिंक की खुशबू दिमाग को सुरक्षा प्रदान करती है। लहसुन को तकिए के नीचे रखना एक प्राचीन परंपरा भी है। पहले हमारे बड़े बुजुर्ग बच्चों को सुलाने के लिए लहसुन को उनके तकिए के नीचे रखते थे, परंतु ये तो अब आप सब जानते हैं कि हम पुरानी परंपरा के साथ कोई ना कोई वैज्ञानिक कारण भी जरूर होता था। दोस्तों, तो आप भी लहसुन को अपने तकिए के नीचे रखिए सोते समय और इससे होने वाले फायदों को उठाइए। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। क्या आप जानते हैं लहसुन को रात में तकिए के नीचे रखने से क्या होता है? अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Asardar Totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।